सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से In-App Update को डाल सकते हो आपके एप्लीकेशन के अंदर। सो, यहाँ पे मैं आपको दो वे बताऊंगा। तो सबसे पहले वे में आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से गूगल का In-App Update को आप पुश कर सकते हो, एंड सेकंड मेथड में मैं आपको बताऊंगा आप किस प्रकार से डाटाबेस से अपडेट को पुश कर सकते हो। अगर आपका एप्लीकेशन Playstore के ऊपर है तो आप फर्स्ट वे को फॉलो करो, और अगर आपका एप्लीकेशन Playstore पे नहीं है और आपको मैन्युअली अपडेट को पुश करना है, आप सेकंड वे से जाओ। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Devendra and today in this video I gonna teach you how to add in app update inside your application. तो अगर दोस्तों आपको अर्निंग एप्लीकेशन की आई, ई कॉमर्स की ए आई, जॉब की ए आई, म्यूजिक की ए आई, न्यूज की ए आई चाहिए होगी तो आप विजिट करो AiaStore dot shop. यहाँ पे आपको ए आई के साथ साथ एक्सटेंशन फाइल और फिग्मा फाइल भी मिलेंगे। और आगे जाके मेरा प्लान है कि इसमें मैं बहुत सारे कैटेगरीज ऐड करूँ। और अगर दोस्तों आप भी एआई फाइल बनाते हो, एक्सटेंशन फाइल बनाते हो, फिग्मा के ऊपर डिजाइन करते हो या काइन मास्टर में आपकी एडिटिंग करते हो, कुछ भी करते हो, तो आप भी आपका डिजिटल प्रोडक्ट पब्लिश कर सकते हो AiaStore dot shop के ऊपर। सो आपको क्या करना है, AiaStore dot shop visit करो, वहाँ पे अगर आपको ए आई Download करनी होगी तो प्रोडक्ट सिलेक्ट करके उसको Download करो या पब्लिश नाउ बटन पे क्लिक करके अपना खुद का डिजिटल प्रोडक्ट पब्लिश करके अर्निंग करो। यहाँ पे आपको कोई विड्रॉ चार्जेस नहीं है, उसके साथ साथ कोई भी कैपिंग नहीं है। अगर सौ रुपए का आपकी ए आई सेल होती है तो आपको सौ के सौ रुपए मिलेंगे। So without any do let's start today's video. So so, अगर दोस्तों आपका एप्लीकेशन Playstore के ऊपर रहेगा तो आप ए वाला वे फॉलो करो, और एल्स अगर आपको मैन्युअली अपडेट को पुश करना है तो आप सेकंड वाले वे को फॉलो करो। मैंने यहाँ पे चैप्टर्स भी बनाए, तो इसलिए आप जाके मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, वहाँ पे आपको चैप्टर्स मिल जाएंगे। सो आप इजीली वहाँ पे जंप कर सकते हो। और उसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन में हमारे AiaStore dot shop की भी वेबसाइट है, उसको भी जाके विजिट कर लो। तो चलो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे अपडेट सर्च करना है, और अपडेट सर्च करने के बाद आपके सामने In-App Update का यहाँ पे कंपोनेंट मिल जाएगा। सो आपको उसको ड्रॉप कर लेना, और ड्रॉप कर लेने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा ऑटो अपडेट का, एंड सेकंड आपको ऑप्शन मिलेगा फ्लेक्सिबल का। सो अगर आपको ऑटो अपडेट के साथ जाना है, मतलब जब भी आप एप्लीकेशन Playstore के ऊपर अपडेट करोगे और बंदा आपका ओल्डर वर्जन ओपन करता है, तब उसके अंदर ऑटोमेटिकली अपडेट का पॉपअप शो हो जाएगा और उसके साथ साथ अपडेट भी हो जाएगा। और एल्स अगर आपको ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं करना है तो आपको यहाँ पे इसको चेक मार्क ऑफ करना है और फिर बाद में यहाँ पे ब्लॉक में जाना है, और ब्लॉक में जाने के बाद तो सबसे पहले In-App Update पे क्लिक करो, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले चेक करना है कि इफ अपडेट अवेलेबल। सो सबसे पहले यहाँ पे चेक करना है कि इफ अपडेट अवेलेबल, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कंट्रोल में जाके if then का ब्लॉक यहाँ पे ड्रॉप कर लेना है, और फिर यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है इफ इज अवेलेबल।
अगर अपडेट अवेलेबल रहेगा तब हम क्या करेंगे कि स्टार्ट अपडेट, और यहाँ पे पूछ रहा है कि भाई यहाँ पे ऐप अपडेट की इन्फो तो दो, तो हम यहाँ पे इसकी इन्फो दे देंगे भाई, ये लो इन्फो हो गई। और जब भी अपडेट Download होगा, मतलब जब भी अपडेट Download होगा या अपडेट ओके अपडेट Download होगा, और जब भी अपडेट Download होगा तब हम इसको क्या करेंगे, कंप्लीट अपडेट करेंगे या हम एप्लीकेशन को क्लोज करेंगे, और फिर से ऐप ओपन करेगा यूजर तो उसको ऑटोमेटिकली अपडेटेड वर्जन मिल जाएगा। इतना सिंपल सा स्टेप था। अभी मिलते हैं हम सेकेंड वे में। अभी हम सेकेंड वे के बारे में जानेंगे और हम मैनुअली कैसे हम अपडेट पॉपअप को पुश कर सकते हो उसके बारे में जानते हैं। तो उसके लिए आपको लगेगा एक डाटाबेस। तो यहाँ पे सारा डाटाबेस का काम है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे In-App Update को डिलीट करता हूँ क्योंकि इसका काम हो चुका है। सो आपको यहाँ पे डाटाबेस को यूज करना पड़ेगा। आइदर आप फायरबेस के साथ जाओ, एयरटेबल के साथ जाओ, किसी भी डाटाबेस के साथ जाओ, सिर्फ आपको क्या चाहिए, आपको वर्जन कोड कॉल करना है आपके डाटाबेस से। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे फायरबेस को आपको दिखाता हूँ कि आप किस प्रकार से फायरबेस पे उसको कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे फायरबेस का कंपोनेंट यहाँ पे ड्रैग कर लेना है। यहाँ पे मैं फायरबेस इसलिए यूज क्योंकि फायरबेस का कंपोनेंट बहुत ही फास्टली लोड होता है as compare to Airtable. So इसलिए मैंने यहाँ पे फायरबेस डाटाबेस का कंपोनेंट ड्रैग कर लिया है और यहाँ पे मुझे लगेगा फायरबेस का टोकन और फायरबेस का यूआरएल। सो आपको पता नहीं होगा कि फायरबेस का टोकन और फायरबेस का यूआरएल कैसे लगाते हैं, तो आप मेरी ये वाली वीडियो जाके देखो। यहाँ पे मैंने आपको प्रॉपर वे में बताया है फायरबेस को किस प्रकार से आप यूज कर सकते हो और वहां पे आपको टोकन और यूआरएल कैसी मिल सकती है। तो इसको यहाँ पे प्रोजेक्ट बकेट को कर देना एम्प्टी और यहाँ पे मैं सबसे पहले Firebase token and Firebase URL को यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। सो अभी यहाँ पे मैंने फायरबेस को ओपन कर लिया है और यहाँ पे अभी मैं क्या करूंगा, आपको दिखाऊंगा कि स्ट्रक्चर कि किस प्रकार से आपको फायरबेस के ऊपर बनाना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है और ऐड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपडेट लिखना है, जो भी आपकी मर्जी वो लिखो, बट उसके बाद में आपको यहाँ पे एक वर्जन करके लिखना पड़ेगा और उसके अंदर आपको वैल्यू देनी पड़ेगी आपकी वर्जन की। तो यहाँ पे मैं देता हूँ वन करके और यहाँ पे मैं ऐड बटन पे क्लिक कर, करूंगा। फिर बाद में यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरा फायरबेस का सेटअप हो चुका है। सो आपको जाना है Niotron के अंदर और यहाँ पे आपने पहले से ही फायरबेस का कंपोनेंट यहाँ पे ड्रैग किया होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फायरबेस का टोकन डालना है जो कि आपको मिलेगा यहाँ पे प्रोजेक्ट सेटिंग के अंदर। इसको आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद सिंपल आपको आना है Niotron के अंदर और कंट्रोल we या कमांड we, ये जो भी सिस्टम आप यूज करते हो। फिर बाद में फायरबेस यूआरएल के अंदर आपको क्या यूज करना है, आपको जाना है फिर से आपके प्रोजेक्ट के अंदर रियल टाइम डाटाबेस पे क्लिक करना है। और एक चीज ध्यान में रखो, अगर आप रियल टाइम डाटाबेस यूज कर रहे हो तो आपको रूल्स को भी अपडेट करना पड़ेगा टू ट्रू। ओके, यहाँ पे आप रीड को ही ट्रू करो क्योंकि हमें क्या करना है, सिर्फ रीड ही करना है डाटाबेस को, हमें राइट नहीं करना है। ओके, अगर आप एडमिन एप्लीकेशन बना रहे हो और आपको एडमिन से अपडेट करना होगा तो आपको राइट को भी ट्रू करना पड़ेगा।
सो यहाँ पे आता हूँ डाटा के ऊपर और डाटा के ऊपर आने के बाद आपको अपडेट पे क्लिक करना है और अपडेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कॉपी रेफरेंस यूआरएल को आपको कॉपी करके यहाँ पे जाना है और फायरबेस यूआरएल के अंदर डाल देना है। ब्लॉक कैसे करना है वो सबसे पहले जानते हैं। सो ब्लॉक का यहाँ पे मैंने पार्ट ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन इनिशियलाइज का ब्लॉक को यहाँ पे ड्रैग करना पड़ेगा। जब भी स्क्रीन इनिशियलाइज होगी तब क्या करेंगे, हम कॉल करेंगे गेट वैल्यू। इस वाले यहाँ से हम वर्जन को कॉल करेंगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे वर्जन लिखा हुआ है। तो जब भी मुझे वैल्यू मिलेगी, जब भी गॉट वैल्यू, तब मैं चेक कर रहा हूँ कि भाई साहब इफ मेरा जो वैल्यू मुझे मिली है ना, आपने दी है, जो वैल्यू मुझे दी है वो इक्वल्स टू है क्या, मतलब उसका टैग जो मैंने दिया है वो है क्या। सबसे पहले अगर टैग इक्वल्स टू वर्जन रहेगा तब मैं चेक करूंगा कि इफ लॉजिक में जो भी वैल्यू हमें मिल रही है यहाँ पे वो इक्वल्स टू है कि नहीं वर्जन कोड के। सो वर्जन कोड का ब्लॉक हमें कहाँ पे मिलेगा, आपको जाना पड़ेगा स्क्रीन के प्रॉपर्टी के अंदर, आपको वहाँ पे वर्जन कोड का ब्लॉक मिलेगा। तो सॉरी दोस्तों, मैं यहाँ पे मेरी रिकॉर्डिंग नहीं हुई थी इसलिए मैं वॉइस ओवर दे रहा हूँ। सो आपको इस तरीके का ब्लॉक आपको सेट कर देना है टिल नोटिफायर। सो आपको नोटिफायर को कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। डिजाइन के अंदर, डिजाइन के अंदर जाने के बाद नोटिफायर कंपोनेंट को यहाँ पे ड्रैग करो और ड्रैग करने के बाद वहां पे आपको ब्लॉक मिल जाएगा चूज अ मैसेज का। सो, उसको आपको ड्रैग करो और ये वाली वीडियो फॉलो करो। यहाँ पे मैंने नोटिफायर के ब्लॉक को सेट कर दिया है। सो, आपको क्या करना है, जब भी बंदा नोटिफायर टू पे चूज करेगा, आफ्टर चूजिंग मैं चेक कर रहा हूँ कि भाई उसने क्या सिलेक्ट किया है। सो, इस लॉजिक में जाके मैं क्या करूंगा, चॉइस चॉइस के ब्लॉक को यहाँ पे ड्रॉप करूंगा और अपडेट नाउ पे क्लिक करूंगा। अपडेट नाउ को चेक करूंगा कि जो भी चॉइस किया है वो इक्वल्स टू अपडेट नाउ है, तो हम क्या करेंगे उसको ब्राउजर में ओपन करेंगे। सो ब्राउजर में ओपन करने के लिए हमें एक्टिविटी स्टार्टर की मदद चाहिए होगी। तो एक्टिविटी स्टार्टर को हम यहाँ पे ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे हम एक्शन डालेंगे android dot intent dot action dot view. Okay, android dot intent dot action dot view. फिर बाद में आपको यहाँ पे आना है ब्लॉक में और ब्लॉक में आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे एक्टिविटी स्टार्टर पे जाना है। तो आपको यहाँ पे डालना है data URI. So data URI के अंदर यूआरएल रहेगी जहाँ पे भी आपको उसको लैंड करना है। फिर बाद में यहाँ पे स्टार्ट एक्टिविटी करेंगे। सो अगर आपको यहाँ पे डाटाबेस से ही लिंक कॉल करनी है तो आप यहाँ पे लिंक करके एक टैग बना सकते हो और उसके अंदर आप लिंक दे सकते हो like H T T P S double slash AiaStore dot shop. और एल्स आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट भी लिंक दे सकते हो AiaStore की। ओके, बाय डिफॉल्ट भी AiaStore की लिंक दे सकते हो। सो, किस इस प्रकार से आप मैन्युअली भी अपडेट को पॉपअप को पुश कर सकते हो। ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा रहेगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करेगा और अगर आपको जानना है कि लॉगिन एंड रजिस्ट्रेशन स्क्रीन कैसे बनाते हैं तो प्लीज ये वाली वीडियो देखेगा और उसके साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करे न्यू वीडियो के लिए। Till then be happy, keep coding.